वर्ष 2018 में घटित निखिल मेश्राम हत्याकान के साथ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है इस हत्याकान में कुल 16 लोगों पर मामला दर्च किया गया था जिन में से 4 आरोपी अभी भी फरार है पुलिस के मुताबिक निखिल के भाई विक्की मेश्राम की दूसरे पक्ष की युवती से प्रेम संबन्थ थे और इसी बात को लेकर दोनों पक्षों में विवाद होते रहता था इसी विवाद के चलते 20 मई 2018 के दिन आरोपियों ने निखिल और विक्की पर हमला कर दिया जिसमें चार अभीवी फरार है, 12 लोगों के उपर खटला चला, केस चला, उस केस में मानेनिय कोर्ट ने साथ लोगों को दोशी ठहराते हुए आजनम कारावास का सजा सुनाया है